अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे बरसन के फ़ायदे। बरसन के जो फ़ायदे हैं, इसमें सबसे पहला फ़ायदा ये है कि ये हाई प्रोटीन कंटेंट है। आलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के नियर इसमें प्रोटीन कंटेंट है। तो ये प्रोटीन का सोर्स है। तो इस वजह से ये अगर इस्तेमाल किया जाए बरसन तो वंडे के जो अखराजात हैं वो कम किए जा सकते हैं। दोनों तरीक़ों से एक तो इसको सब्ज़ चारा के तौर पे काट के डाला जा सकता है, उसमें जो है वो अखराजात भी कम हो जाते हैं। दूसरा जो है, इसकी अगर हे बना ली जाए तो जिस सीज़न में कोई भी चारा नहीं होता, उस सीज़न में वंडे की जगह पे इसको इस्तेमाल कर लिया जाए तो जो प्रोटीन कंटेंट है वो आपके जानवरों के पूरे हो सकते हैं। इस तरह जो अखराजात वंडे के हैं वो कम किए जा सकते हैं। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि इसमें फ़ाइबर लेवल हाई है। और तीसरा जो सबसे बड़ा फ़ायदा इसका है कि ये मल्टी कट है। अक्टूबर से लेके मई, जून तक ये लगातार जो है इस्तेमाल किया जा सकता है। और सर्दी के अलावा जो दिसंबर या जनवरी के चंद दिन है, उसमें इसकी ग्रोथ मुतासर होती है। यानी कि शदीद सर्दी या धुंध में थोड़ी सी कम होती है। वरना अक्टूबर, नवंबर हो या फिर मार्च, फरवरी, अप्रैल, इसमें इसकी ग्रोथ बेहतरीन होती है। अगर ज़मीन में डीएपी यानी कि फास्फोरस जो इसको रिक्वायर्ड है वो अवेलेबल हो, डीएपी खाद डाली हो, नाइट्रोजन जो कि इसको यूरिया से मिलनी है वो अवेलेबल हो, तो ज़मीन तैयार अच्छी तरह से हो, हल अच्छी तरह से चलाया हुआ हो, तो ये जो है इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है। और ये मल्टी कट है कि एक बार आप उसको काट रहे हैं तो उसके फ़ौरन बाद जो है दूसरा कट इसका रेडी हो जाता है। तो ये इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है कि बार बार इसको लगाना नहीं पड़ता। एक बार अगर इसको लगा दिया जाए तो कई बार मल्टी कट है। अब तो इसकी नई इकसाम आई हैं जो कि बहुत ज़्यादा कट देती हैं। मतलब कि आप उनको जितनी बार काटो उतना ही ज़्यादा जो है वो नीचे से उगेगा। उसके बाद इसका फ़ायदा ये है कि ये एक लंबा अरसा तक रहने वाला चारा है। मतलब बाकी अगर हम मकई काश्त करें, बाजरा है, गंदम है, जई है, तो वो शार्ट टाइम के लिए उसको बस काटा एक बार उसके बाद ख़त्म हो गई।
तो ये जो है, ये बहुत ज़्यादा अरसे के लिए है। और दूसरा आम जो जैसे मकई है या बाजरा है, गंदम है तो उसका जो पीक लेवल होता है वो उस वक़्त होता है कि जब उसका जो सिट्टा है, उसका दाना है, वो दोधिया हो, तब उसका फ़ायदा होता है। लेकिन इसमें ये इशू नहीं है। इसका जो पत्ते हैं, पत्तों में ही इसके जो कांटेक्ट है एनर्जी के वो हैं। इस हवाले से इसका कोई लिंक नहीं है कि बीज बनेगा, बीज दोधिया होगा तो तब होगा। नेक्स्ट जो इसका फ़ायदा है वो ये है कि इसका जो तना है ये बारीक है। तो बारीक तना जो है ये हे बनाने में इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर मोटा तना होगा तो उसको काटना पड़ेगा, काट के छोटा करना पड़ेगा, या अगर उसको उसी तरह से रहने देंगे तो वो ज़ाया हो जाएगा, वो मोटा जो तना है वो जानवर नहीं खाएंगे। लेकिन इसका फ़ायदा ये है कि इसमें आपके पास एक ऑप्शन है कि आप उसको उसी तरह से काट के जो है इसकी हे तैयार कर लें और हे जो है वो आप इसको वंडे की जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ास तौर पे वो फार्मर जो नए हैं, जिन्होंने अभी dairy सेटअप को स्टार्ट किया है, तो जो सबसे ज़्यादा कास्ट आती है स्टार्ट में वो फीड की है, वंडा। तो वंडा में जो ज़्यादा महंगी चीज़ें हैं जिनकी कास्ट ज़्यादा पड़ती है वो है प्रोटीन के सोर्स, जिसमें खान बनोला है, मकई का आटा है, इस तरह की चीज़ें। तो ये जो हाई कास्ट वाली चीज़ें हैं इनकी जगह पे अगर आप बरसन डाल दें तो वो आपके पास कास्ट को कम कर सकता है। तो बरसन की अगर हे हो तो ये पूरा साल इस्तेमाल की जा सकती है, बकरियों के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इस हवाले से ये जो चारा है ये किंग ऑफ फूडर के चारा जात का बादशाह है। सबसे ज़्यादा एनर्जी लेवल इसी में है। तो इसकी काश्त जो है इसके हवाले से ये आप स्क्रीन में भी आपको नज़र आ रहा है कि यहाँ पे इस खेत में इसको काश्त किया गया है, लेकिन इसकी काश्त उस तरह से नहीं हुई जिस तरह से होनी चाहिए थी कि ये जो है इसका उगाव कम हुआ है। अब इसमें पानी लगाया गया है और पानी खड़ा करके उसमें अब अगेन जो इसका बीज है उसको छट्टा लगाया जा रहा है कि वो जगह जहाँ पे इसकी उगाव में कमी थी वो अब पूरा हो सके। तो अभी फ़र्स्ट काट इसका हो गया है, वो कुछ ख़ास नहीं हुआ। वजह इसकी ये थी कि जब इसको काश्त किया गया था स्टार्ट में तो ज़मीन बड़ी अच्छी तरह से तैयार थी और इसका हंड्रेड परसेंट उगाव हो गया था। लेकिन उगाव के तकरीबन आठ दस दिनों के अंदर दो लगातार तूफ़ानी बारिशें हुई जिसमें ज़मीन ये जो है ये हमवार नहीं है। कुछ खेत ऊँचे हैं, कुछ लो लेवल पे हैं। तो सारा पानी इकट्ठा होके ये जो सतह जिनकी कम है, यहाँ पे आया और वो साथ ही सारा बरसन जो है वो उसको बहा के ले गया। ये चंद पौधे इसके बचे थे जो आपको नज़र आ रहे हैं। तो अब अगेन इसमें छट्टा लगा दिया गया है। तो उम्मीद है कि कुछ दिनों तक जो है ये दोबारा उगाएगा और एक या दो माह के अंदर अंदर वो भी ये जो खाली जगह है इनको फिल कर लेगा। तो इस तरह से अगर अब भी दिसंबर में भी ये उग आए तो मई जून तक काफ़ी टाइम है इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जून या मई में जाके जब इसके ऊपर फूल आ जाते हैं तो उसके हवाले से डॉक्टर्स हज़रात मना करते हैं कि इसको जो प्रेग्नेंट जानवर हैं उनको ना दिया जाए ताकि उनका नुकसान ना हो, कि वो जो प्रेग्नेंट जानवर है थोड़ा थोड़ा अर्सा पहले प्रेग्नेंट हुए थे, अगर उनको फूल वाला बरसन दिया जाए तो वो उनके लिए ज़्यादा जो है वो फ़ायदेमंद नहीं है। तो ये जो अभी आपको नज़र आ रहा है ये दूसरा खेत है। तो इसमें हमने बरसन कोई मिक्स करके डाला था, साथ इसके सरसों है और मकई, गंदम, जई, ये सारी चीज़ें मिक्स की थी। तो इसमें मकई वगैरह अच्छी हो गई थी, सरसों भी उसको काट लिए, काट के जानवरों को डाल दिए। लेकिन बरसन जो है वो मकई के नीचे ही दब गया था और सही तरह से नहीं हो सका। तो अब इसको अगेन हमने इसमें बीज वगैरह लगा दिए हैं, तो होपफुली चंद दिनों तक ये हो जाएगा। तो जब इसको पानी लगाया है तो ये जो स्क्रीन में आपको नज़र आ रहा है माउस, इसने यहाँ पे जगह जगह पे सुराख किए हुए हैं। तो ज़मीन भी जो है ये खेत आपको नज़र आ रहे हैं कि कुछ खेत ऐसे हैं कि जो छोटे खेत हैं, कुछ जो हैं वो उनका लेवल हाई है, कुछ का लेवल लो है। तो अब जितना यहाँ पे पानी लगाया गया है ये सारा पानी जब मुकम्मल हो चुका था तो इस खेत से जो दूसरी साइड पर खेत हैं, जिनका लेवल इससे बिलो है, उस साइड पे इस माउस ने सुराख किया हुआ था। और ये सारे का सारा जो पानी है, वो उसमें से नीचे जो है वो चला गया। इस तरह से जितनी मेहनत की थी, जितना इस पर खर्च किया था, ये सारे का सारा जो है वो ज़ाया हो गया। तो इस हवाले से अगर इस तरह का लेवल हो तो ये देख लेना चाहिए, अगर इस तरह का कुछ इशू है तो फौरी तौर पे इसको रिज़ॉल्व करना चाहिए। होपफुली आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।